हालेलुया, सबको जय मसीह की। jesus team jaipur में आप सबका बहुत स्वागत है। तो आज का वचन है लुका रचित सुसमाचार पंद्रह की ग्यारह से बत्तीस आयात, जो कि दर्शाती है udao Putra ki kahani. तो यहाँ पर प्रभु यीशु मसीह हमें बताते हैं कि एक मनुष्य के दो पुत्र थे, उनमें से छोटा पुत्र अपने पिता से कहता है कि मुझे अपनी संपत्ति में से मेरा हिस्सा मुझे दे दे। तब उसके पिता ने ऐसा ही किया, जो संपत्ति में जो भी भाग उसके छोटे बेटे का था उसे दे दिया। तब कुछ दिनों के बाद वह छोटा पुत्र अपनी संपत्ति को इकट्ठा करके दूर देश को चला गया और वहां जाकर उसने अपनी सारी संपत्ति कुकर्म, खाना पीना, ऐशो आराम और गलत संगति में उड़ा दी। और एक दिन उस देश में अकाल पड़ा तो वह कंगाल हो गया और उसके पास कुछ भी न बचा। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि उसके पास खूब पैसा था, पर सब गलत कामों और गलत संगति में उड़ा दी। और जब उसके पास कुछ न था तो इधर उधर से ठुकरा दिया गया और फिर उसी देश में रहने वाले व्यक्ति के पास रहने लगा। उसने उसे सुअर चराने का काम दे दिया और उसे खाने में जो सुअर खाते थे और जो बच जाता था वही उसको मिलता था। कुछ दिनों तक ऐसी ही दुर्दशा में पड़ा रहा। फिर कुछ दिनों के पश्चात उसको स्मरण आया कि मेरे पिता के घर में काम करने वाले को इससे अच्छा भोजन मिलता है। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि जब तक उसके सारे पैसे खर्च हो जाने पर और सूअरों का खाना खाने के बाद वह आपे में आया कि मेरे पिता के घर में मुझे हर चीज़ मिलती थी। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि जब तक उसके सारे पैसे खर्च हो जाने पर और सूअरों का खाना खाने के बाद वह आपे में आया कि मेरे पिता के घर में मुझे हर चीज़ मिलती थी। जब तक हमें उसकी वैल्यू समझ में नहीं आती और जब तक हम किसी संकट में नहीं पड़ते तब तक हमें उस प्रेमी पिता की याद नहीं आती है। और जब उस udao पुत्र को इस बात की सुधि आई कि उसके पिता के घर में नौकरों को भी पेट भर भोजन मिलता है और मैं यहाँ भूखा मर रहा हूँ, उसने अपने मन में ये विचार किया कि मैं अपने पिता के घर वापस लौट जाऊं और अपने पिता से क्षमा मांग लूँगा और कहूँगा, स्वर्ग के विरोध में और तेरे विरोध में मैंने पाप किया है, इसलिए मुझे क्षमा कर और तेरा पुत्र कहलाने योग्य नहीं रहा, इसलिए मुझे अपने मजदूरों की तरह मुझे रख ले। वह जानता था कि उसका पिता प्रेमी और दयालु है और वह उसे माफ जरूर करेगा। उसके बाद हम देखते हैं कि वह उड़ाऊ पुत्र सब बातें सोचकर अपने पिता के घर को चला और जब वह उड़ाऊ पुत्र अपने घर के पास आया और उसके पिता ने दूर ही से उसे पहचान लिया और दौड़कर उसके पास गया और गले लगा लिया और उसे बहुत चूमा और अपने दासों से कहा कि जल्दी से एक अच्छे से अच्छा वस्त्र लेकर आओ और मेरे बेटे को पहनाओ और उसके हाथ में अंगूठी और पैरों में जूतियां पहनाओ और एक पला हुआ पशु मारकर उसे पकाओ कि हम सब आनंद करें, क्योंकि पिता इस प्रकार कहता है कि यह मेरा पुत्र मर गया था, फिर जी गया है, खो गया था, अब मिल गया है, और आनंद करने लगे। बाइबल हमें बताती है कि जब कोई पापी अपना मन फिराता है तो उस मन फिराने वाले पापी के लिए परमेश्वर के सामने स्वर्गदूत आनंद करते हैं। और आगे हम देखते हैं कि कि जब उड़ाऊ पुत्र आता है तो उसका बड़ा भाई इस बात से खुश होने के बजाय पिता पर नाराज होता है और वह अपने खेत से घर आता है और घर से गाने बजाने का और नाचने का सब सुनता है। तब वह अपने दास को बुलाकर पूछता है कि ये क्या हो रहा है। तब वह दास बड़े बेटे से कहता है कि तेरा भाई आ गया है और तेरे पिता ने उसके लिए एक पला हुआ बछड़ा भी मरवाया है। अपने दास से ये बात सुनकर वे क्रोध से भर जाता है और घर के अंदर नहीं जाता, परंतु जब उसका पिता उसे बाहर खड़ा हो जाता है, उसका पिता उसे मनाने आता है, परंतु उसका बड़ा बेटा उत्तर देता है कि मैं इतने वर्षों से तेरी सेवा कर रहा हूँ और तूने कभी एक बकरी का बच्चा भी नहीं दिया कि मैं अपने मित्रों के साथ आनंद कर सकूं, परंतु तेरा ये बेटा वेश्याओं में सारी संपत्ति उड़ाकर वापस आता है, परंतु तू उसके लिए एक पला हुआ बछड़ा कटवाता है। बड़े बेटे की ये बात सुनकर पिता उससे कहता है, तू सर्वदा मेरे साथ है, जो कुछ मेरा है वह तेरा है, इसीलिए आनंद कर, मग्न हो, क्योंकि तेरा भाई मर गया था, अब जी गया है, खो गया था, अब मिल गया है। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि बेटा कैसा भी क्यों ना हो, अगर वो पापों से मन फिराकर अपने पिता के पास आता है तो उसे पिता माफ़ ज़रूर करता है। हालेलुया। सबको जय मसीह की।